नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे capitalism के बारे में, communism के बारे में और socialism के बारे में, यानी कि पूंजीवाद, साम्यवाद और समाजवाद में क्या फर्क है। देखिए, सबसे पहले capitalism को देखते हैं। capitalism एक ऐसी विचारधारा है जिसमें बिजनेस को ज्यादा महत्व दिया जाता है। बिजनेस का मतलब होता है कि आप बिजनेस करो, अपने हिसाब से फैक्ट्री खोलो, अपने हिसाब से इंडस्ट्री खोलो, आपको दस इंडस्ट्री खोलनी है दस खोलो, जितना पैसा कमाना है उतना पैसा कमाओ, जितने लोगों को रोजगार देना है उतने लोगों को रोजगार दो, जितना वेतन रखना है उतना वेतन रखो, जैसे काम करना है वैसे करो। आपको एलन मस्क बनना है एलन मस्क बन जाओ, अंबानी बनना है अंबानी बन जाओ, स्टीव जॉब्स बनना है स्टीव जॉब्स बन जाओ। मतलब आपको पंख खुले हुए हैं, खुले आसमान में उड़ो, जितना कर सकते हो करो। ये capitalism की विचारधारा है। इसमें सरकार आपके बीच में नहीं आएगी। सरकार के थोड़े बहुत नियम कायदे कानून होंगे जो आपको मानने पड़ेंगे, जैसे टैक्स देना, लेबर्स की थोड़ी बहुत कुछ लॉज हैं उनको फॉलो करना, और थोड़ा सा एक्सपोर्ट इंपोर्ट का ध्यान रखना। बहुत मिनिमम चीजें होंगी जिसमें सरकार दखल देगी, लेकिन आपको पूरी खुली छूट है कि ओपन अपॉर्चुनिटीज, यानी खुली छूट है, जो करना चाहते हो अपने बिजनेस के लिए करो। गवर्नमेंट आप में बिल्कुल हस्तक्षेप नहीं करेगी और जितना ज्यादा मेहनत करोगे उतना ज्यादा पैसा आएगा। ये capitalism है। लेकिन इसमें एक नेगेटिविटी है। नेगेटिविटी ये है कि आपने एक फैक्ट्री खोल ली, आपने नियम बना लिया कि मैं इतने घंटे काम करवाऊंगा, इस तरीके का काम करवाऊंगा। मान लो मैंने कर्मचारी रख लिया, मैं उससे कंप्यूटर ऑपरेटर का भी काम करा रहा हूँ, उससे फाइलें भी लिखवा रहा हूँ, उससे मैं थोड़ा बहुत घर का काम भी करा ले रहा हूँ, मतलब तीन चार तरह के अलग अलग मैं काम करा रहा हूँ एक ही जने से, और पगार दे रहा हूँ एक ही काम की। ना वो कुछ कह रहा मेरे से, ना मैं उससे कुछ कह रहा। कानूनी तौर पर सब कुछ लीगल चल रहा है, लेकिन उसका तो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है ना, उसकी हक छीने जा रहे हैं ना, इस पर तो कोई ध्यान नहीं दे रहा। कोई ऐसा ऊपर से उसको वॉच नहीं कर रहा कि भाई तुमको ये आठ हजार नहीं, तुमको तो इसके बत्तीस हजार मिलने चाहिए, कोई ध्यान देने वाला नहीं है। तो इसमें इस तरह की विचारधारा में क्या होता है कि लोग की जो उनका एक्सप्लॉयटेशन होता है, उनके हकों को मारा जाता है और पचास हजार का काम दस हजार में करा लिया जाता है। अब बेचारे जो गरीब होते हैं या जिनको पैसे की ज़रूरत है, जो भी लोग होते हैं वो कर लेते हैं, एक्सप्लॉयटेशन उनका होता है। ये इसमें एक नेगेटिविटी है वर्कर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। दूसरी नेगेटिविटी जो ओनर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से है, जो मालिकों के पॉइंट ऑफ व्यू से है, वो थोड़ी सी सामाजिक गतिविधि है। कभी भी आप देखना, जो अमीर आदमी होगा, बहुत पैसे वाला होगा, बहुत उसमें इंडस्ट्री लगा रखी होंगी, ठीक है, पैसा कमा रहे हो, लगाना चाहिए, हार्डवर्क है, सारी चीज़ें, लेकिन ऐसे लोगों को डिप्रेशन, टेंशन, एंजाइटी ये भी बहुत होती है। आप अक्सर करके देखना, जो जितना बड़ा आदमी होगा, काफ़ी संभावना है कि नींद की गोली खा करके सोता होगा, काफ़ी संभावना, मैं हर किसी की नहीं कह रहा। तो ये भी एक नेगेटिविटी है इस तरह के विचारधारा की।
इसीलिए अगर हम ये देखें कि दुनिया में ऐसे कौन से देश हैं जहां पर सबसे ज़्यादा नींद की गोली खाई जाती है, तो आप पाएंगे कि जितने भी विकसित देश हैं, अमेरिका, कनाडा की तरफ या इधर आप यूरोप में आ जाएं, इस तरफ नींद की गोलियां बहुत खाई जाती हैं। ये capitalism की नेगेटिविटी है। खैर, लेकिन जो वर्करों का हक मारा जा रहा था, वर्करों के साथ जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था, उससे समाज में एक रोष पैदा हो गया था, एक एक गुस्सा पैदा हो गया था। उस गुस्से को भुनाया karl marx नाम के एक थिंकर ने, या कहें कि फिलोसोफर ने। karl marx ने देखा कि capitalism की वजह से एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है वर्कर्स का, और वर्कर की क्लास को बोलते हैं प्रोलिटेरिएट, नाम है अंग्रेजी का प्रोलिटेरिएट क्लास, प्रोलिटेरिएट क्लास। नाम में मत पढ़ना, बस इतना समझ जाओ कि वर्कर्स होते हैं, जो वर्कर क्लास है उसको ये बोलते हैं। तो इसका एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। एक्सप्लॉयटेशन को रोकने के लिए karl marx, जो कि एक फिलोसोफर थे और जर्मन इकोनॉमिस्ट थे, इन्होंने कहा कि मैं एक थ्योरी दे रहा हूं, ये capitalism को हटाओ, इससे वर्कर्स का, गरीब आदमियों का हक मारा जाता है, उनके उनका शोषण होता है, उनके हक मारे जाते हैं, ऐसे नहीं होगा। मैं एक थ्योरी ये दे रहा हूं कि इस दुनिया में या किसी भी देश में कोई भी मालिक टाइप का आदमी नहीं होगा, जितनी भी ओनरशिप है, ओनरशिप मालिकाना है, मालिकाना हक जो है वो वर्कर्स का होगा। एक फैक्ट्री में अगर सौ वर्कर काम कर रहे हैं तो उस फैक्ट्री का कोई एक मालिक नहीं होगा, ये सौ के सौ उसका मालिक होंगे, सबका हक है उस फैक्ट्री पर। इस देश में या दुनिया में कोई भी क्लास नहीं होनी चाहिए। इन्होंने कहा कोई भी क्लास, क्लास का मतलब ये वर्कर क्लास, ये एलिट क्लास, ये फलाना क्लास, ये क्लासेस होती है ना, अलग अलग वर्ग जो होते हैं पैसे के बेसिस पर और भी चीजों के बेसिस पर। इन्होंने कहा कोई क्लास नहीं होगी, क्लासलेस सोसाइटी, सब बराबर होंगे। ये क्या ये ऊंच नीच ऊंच नीच ऊंच नीच कर रखा है। दूसरी चीज इन्होंने कहा कि कोई मनी या करेंसी नहीं होगी। ये क्या पैसे के बेसिस पर आप एक दूसरे के साथ भेदभाव करते हो, ये भी नहीं होगा कुछ भी। तीसरा इन्होंने कहा कि कोई भी, देखो, कोई भी क्लास नहीं होगी, कोई भी करेंसी नहीं होगी और कोई भी सरकार नहीं होगी। ये सरकार जो ऊपर से दखलंदाजी देती है, ये सरकार कुछ नहीं करती है, दोनों ही बेसिस पे सरकार का कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं होगा। यानी ऐसी सोसाइटी बनाएंगे जिसमें ना कोई क्लास होगी, ना सरकार होगी और ना करेंसी होगी। अब आप बताइए कि ये प्रैक्टिकली पॉसिबल है कि सब के सब वर्कर जो है किसी चीज के मालिक हो जाएं और वही चलाएं, सर वर्कर ही पूरे देश को चलाएंगे, ऐसा हो सकता है क्या? ये प्रैक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है। तो इनकी जो थ्योरी है marx साहब की, marx साहब की जो कहाँ गए ये रहे, marx साहब की जो थ्योरी है ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ठीक है, इनकी बात अपनी जगह बढ़िया है, अब फिलोसोफर आदमी है, फिलोसोफर की बात या तो हम ही नहीं समझ पा रहे हैं या हो सकता है कि फिलोसोफर कुछ ऐसी बातें कह जाते हैं जो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होती। जैसे फिलोसोफर ने कह दिया ध्यान करो, बिल्कुल विचार शून्यता ले आओ, लेकिन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है ना, उसके बहुत एक अलग ही लेवल पे जाना पड़ेगा। खैर, तो कार्ल मार्क्स ने ये बातें कही और इसी बात को या इन्हीं चीजों को मिलाकर के हम कहते हैं communism, साम्यवाद। ये है साम्यवाद कि अगर कोई फैक्ट्री है उसमें सौ लोग काम कर रहे हैं तो वो सौ के सौ उसके मालिक हैं। अगर कोई देश है उसमें अगर एक लाख वर्कर हैं तो एक लाख के एक लाख वर्कर उस देश को चलाएंगे। कोई क्लास नहीं होगी किसी में, कोई ऊपर नीचे कुछ नहीं होगा, सबके सब मालिक हैं देश के, कोई एक नहीं है, सबके सब। कोई करेंसी वरेंसी, कोई मनी वनी का चक्कर नहीं होगा। और जिसको जितनी जरूरत है उसको उतना चीजें मिलेंगी। तुम छोटे हो बड़े हो, किस क्लास के हो, कोई मतलब नहीं। तुमको जरूरत है दस किलो चावल की, तुम दस किलो चावल लो। अच्छा तुमको आ, आ, एक किलो चावल की जरूरत है, एक किलो चावल लो। ऐसा नहीं कि सबको दस किलो ही दे रहे हैं या सबको ले ना, तुम जरूरत के हिसाब से लो, कोई दिक्कत नहीं है। ये कहता है marxism. लेकिन इनकी बात प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं थी, जैसा कि मैंने बताया। इसीलिए marxism के बाद कुछ और चीजें निकल करके आई और थ्योरीज निकल करके आई communism में, जिनमें से एक थी आपकी marxism तो थे ही, ये कार्ल मार्क्स थे, कार्ल मार्क्स, इन्होंने तो marxism दिया ही। इसके बाद आया लेनिनिज्म, सोवियत संघ, लेनिनिज्म, vladimir lenin. इन्होंने कहा कि देखो मैं कार्ल मार्क्स की विचारधारा से सहमत हूं। अच्छा, कार्ल मार्क्स ने एक बात और भी कही थी, इन्होंने कहा था कि हमें capitalism को उखाड़ के फेंक देना है। उखाड़ के कैसे फेंकेंगे? क्रांति लानी होगी। जब क्रांति आएगी समाज में, capitalism उखाड़ के फेंक दिया जाएगा, तब साम्यवाद यानी communism की स्थापना होगी, तब सबके सब लोग मिलकर के उस देश को, उस सोसाइटी को चलाएंगे। ऐसा ये कह रहे थे, रेवोल्यूशन लाना चाह रहे थे, क्रांति लाना चाह रहे थे। इन्होंने कहा कि भाई क्रांति ले आना ठीक है, मैं इनकी बात से सहमत हूं, कोई क्लास नहीं होनी चाहिए, बात सही है, वर्कर्स को ही अधिकार दिए जाने चाहिए, बात सही है, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आके चुका है, वर्कर्स के साथ एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, भेदभाव हो रहा है, ये सब नहीं होना चाहिए। इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन यानी कि औद्योगिक क्रांति जो उन्नीसवीं शताब्दी में आई थी यूरोप में, अमेरिका में और कई देशों में। तो इनकी बात तो सही है, लेकिन प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। सबके सब लोग कैसे चला लेंगे देश को? इन सभी वर्कर्स में से किसी एक को निकल के आना होगा जो लीडर बनेगा सबका। अमिताभ बच्चन पुरानी फिल्मों के वर्कर, लेबर यूनियन का लीडर। आपने गौर किया होगा नाइनटीन सेवेंटीज से लेके नाइनटीन एटीज़ की लाइन में जितनी भी फिल्में आई थी अमिताभ बच्चन की, ज्यादातर उसमें अमिताभ बच्चन को लेबर क्लास का दिखाया गया था, यह वर्कर क्लास का दिखाया गया था और वर्कर का मसीहा दिखाया गया था। क्यों दिखाया गया था? क्योंकि फिल्में समाज का आईना होती है और उस वक्त हमारे समाज में भी कुछ ना कुछ ऐसी चीजें निकल करके आ रही थी जहां वर्कर्स का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा था। तो फिल्म का अभिनेता भी ऐसा लिया जाता था जो लार्जर क्लास को दर्शाए, जिससे कि लोग फिल्म देखने आए। इसलिए अमिताभ बच्चन को इस तरीके का दिखाया था और एक गुस्सैल, एक गुस्सैल वर्कर दिखाया था कि मैं वर्कर्स का हक नहीं मरने दूंगा, फिल्म में जानबूझ के दिखाया था। खैर, तो इन्होंने कहा कि वर्कर्स में से किसी एक को लीडर बन के आना होगा और वही लीडर है जो देश चलाएगा, ये सारी चीजें चलाएगा। इनका बस थोड़ा सा ये कहना था। फिर आए एक maoism, माओवाद, mao zedong, ये चाइना के थे। इन्होंने कहा कि यार चाइना में इंडस्ट्री तो है नहीं, चाइना में उद्योग तो है नहीं, चाइना में मैं ऐसा क्या करूं कि लोग मेरे पक्ष के हो जाएं। अच्छा, ये सबके सब मतलब ही थे, ये हो गए, ये हो गए, ये stalin और थे, ये सबके सब अपने मतलब से बात कर रहे थे। marx, mao ने कहा कि मैं चाइना में ऐसा क्या करूं कि सबके सब मेरे पक्ष में आ जाए, और सबके सब कौन? लेबर क्लास। लेबर क्लास ही हमेशा ज्यादा रहेगी, ध्यान रखना, ध्यान रखना, चाहे इंडस्ट्रियल हो, चाहे एग्रीकल्चर हो, चाहे कोई भी सेक्टर हो, लेबर क्लास ही ज्यादा होती है। और वो अगर आपके साथ आ गई तो आप अपने आप नेता बन जाओगे। तो इसको बनना था नेता। चाइना में इंडस्ट्रीज है नहीं तो क्या करें, चाइना में क्या है? एग्रीकल्चर। इन्होंने कहा कि देखिए इनकी बात सही है, इनकी बात भी सही है, लेकिन ये दोनों बात कर रहे हैं इंडस्ट्रियल वर्कर की। वर्कर सिर्फ इंडस्ट्री में नहीं होता, वर्कर एग्रीकल्चर में भी होता है, वर्कर कृषि में भी होता है। मैं उनकी बात करूंगा, कृषि के जितने भी लेबर हैं और एग्रीकल्चर के जितने भी लेबर हैं, मैं किसी का हक नहीं मरने दूंगा। मैं चाहता हूं वो लोग भी आगे आए और capitalism के विरोध में आवाज उठाएं और हम अपने साम्यवाद communism को स्थापित करेंगे और एग्रीकल्चर के माध्यम से स्थापित करेंगे। एग्रीकल्चर के वर्कर जो है वो भी communism का हिस्सा है, वो भी इस चीज को फॉलो कर सकते हैं। बस इन्होंने ये चीज जोड़ दी और इन्होंने ये कहा जितने भी एग्रीकल्चर के वर्कर थे सब इनके साथ हो लिए और वहीं से ये नेता बन गए। ध्यान रखना एक बात, जो कम्युनिस्ट लोग होते हैं ना, उनमें एक विशेषता है, they are sweet talkers when they are in opposition. यानी कि जब वो अपोजिशन में होते हैं तो बहुत मीठी मीठी बातें करते हैं। And they are brutal killers when they are in power. यानी जब वो पावर में आ जाते हैं, सत्ता में आ जाते हैं, तो बहुत खूंखार किलर्स होते हैं। ये बात याद रखनी है। खैर, ये कहा जाता है और इतिहास भी हमें ये बताता है। अब communism हो गया साहब, फिर आता है एक socialism, समाजवाद। अब ये क्या है, हम अपने प्रियम्बल को भी देखें ना इंडिया के, तो उसमें भी सोशलिस्ट सोसाइटी लिखा हुआ है कि हमारा जो देश है वो सोशलिस्ट सोसाइटी है, सोशलिस्ट economy को फॉलो करता है। समाजवाद क्या होता है, ये भी काफी हद तक communism जैसा ही है, बट अंतर है। इसमें एक सरकार होती है, एक सरकार चुन करके आती है, चुन करके। कौन चुनता है सरकार को? जनता, पीपल या पब्लिक चुनती है सरकार को। वो सरकार यह सुनिश्चित करती है कि सभी लोगों में पैसे का या बाकी रिसोर्सेज का बंटवारा बराबर हो। यानी जो communism चाह रहा था वो काम या कोई एक आदमी नहीं करेगा रेवोल्यूशन से निकल करके, वो काम सरकार करेगी। सरकार सुनिश्चित करेगी कि लेबर्स का हक ना मारा जाए, सरकार सुनिश्चित करेगी कि सबको बराबर का हक मिले। जैसे मान लो एक खेत है, उस खेत में बहुत सारे लोग काम कर रहे हैं और उसमें कुछ अनाज पैदा हुआ, तो उसमें अगर दस लोग काम कर रहे हैं अलग अलग सोसाइटी के, तो वो जितना भी अनाज पैदा होगा सब में बराबर बराबर बांटा जाएगा। ये कौन कह रहा है? socialism. उस अनाज को जरूरत के हिसाब से बांटा जाएगा, ये कौन कह रहा है? communism, कि जिसको जितनी जरूरत है उतना अनाज ले जाओ। और दोनों ही क्या कह रहे हैं कि जो खेत का मालिकाना हक है वो किसका है? इन्हीं दस लोगों का, किसी एक का नहीं है, इन्हीं दस का है। मालिकाना हक इन्हीं दस का है। जो माल प्रोड्यूस हो रहा है इसके हिसाब से बराबर बटेगा, उसके हिसाब से जरूरत के हिसाब बटेगा। और capitalism में क्या हो रहा है, वो खेत का मालिक कोई और है और वो सबको तनख्वाह दे रहा है जो भी लोग यहाँ काम कर रहे हैं, और तनख्वाह दे रहा है वो अपने हिसाब से, बराबर भी दे सकता है। ठीक है, ये अंतर है सब में। socialism में एक चीज और है कि socialism communism से फर्क ऐसे रखता है कि communism कहीं कहीं थोड़ा सा रेवोल्यूशनरी टाइप का हो जाता है। socialism रेवोल्यूशन को या क्रांतिकारी होने को ज्यादा पक्षपाती नहीं है। ये इस बात का है कि भाई हमें लोगों के हक नहीं मरने देने हैं। इसलिए आपने देखा होगा, जैसे आप रेलवे प्लेटफॉर्म पे जाना, तो रेलवे प्लेटफॉर्म क्या किसी एक जने का है? नहीं, वो सबका है। हम सबके टैक्स के पैसे से बना है, हम लोग टैक्स देते हैं। socialism में टैक्स लिया जाता है जनता से, उसी टैक्स से उसी जनता के लिए कुछ बनाया जाता है। तो यानी कि वो कहीं ना कहीं जनता के पैसे का ही हुआ ना, सबके कलेक्टिव उसमें ओनरशिप हुई ना। तो ये चीज socialism कहता है, communism भी यही कह रहा है, उसमें अलग नहीं है। तो socialism टैक्स के माध्यम से पैसा लेता है, फिर काम करवाता है, काम करवाते वक्त भी ये ध्यान रखता है किसी का हक ना मारा जाए, किसी का एक्सप्लॉयटेशन ना हो, सबको बराबर पैसा मिले और सबको बराबर फैसिलिटीज मिले। ये बात socialism करता है। इसलिए जो लोग sarkari naukri करते हैं, आपने गौर किया होगा, वेतन मिलता है तो सबको समान मिलता है, किसी एक क्लास के हैं तो, मतलब किसी एक पोस्ट पे हैं लगभग। तो दूसरा, उनको ये आ, आ, ये दिया जाता है कि भाई दिवाली होगी तो बोनस मिलेगा, अगर आपके बच्चे की तबीयत खराब हो गई तो उसको हॉस्पिटल की सुविधाएं मिलेंगी, शिक्षा की सुविधाएं मिलेंगी, अलग अलग और भी फैसिलिटीज दी जाती हैं। ध्यान रखता है ये socialism. अगर कोई औरत गर्भवती हो गई तो उसको आ, अलग से छुट्टियां दी जाएंगी, ध्यान रखता है उस चीज़ का। ये communism भी कह रहा है, ये उसको पालन करवा रहा है गवर्नमेंट के माध्यम से। तो communism प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। दुनिया में कोई कंट्री ऐसी नहीं है जिसे आप प्योर कम्युनिस्ट कंट्री कह सको। हाँ, कंट्रीज ऐसी हैं जिसे आप सोशलिस्ट कह सको, सोशलिस्ट वाली हैं। कुछ ऐसी हैं जो सोशलिस्ट के नाम पर कैपिटलिस्ट हो गई है और पता भी नहीं चल रहा है कि कैपिटलिस्ट हैं कि नहीं है। जैसे चाइना, चाइना में आज क्या है, इंडस्ट्रियल हब बन चुका है चाइना, सब लोगों से काम करा रहा है, उस, उनका एक्सप्लोइटेशन कर रहा है। चाइना कहता खुद को कम्युनिस्ट है, लेकिन चीजें कैसे फॉलो कर रहा है, capitalism वाली। दुनिया की कंपनीज वहां जाके लग रही हैं या फैक्ट्रीज लग रही हैं, लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, ये भी तो capitalism है। बहरहाल socialism यूएसएसआर में फॉलो किया गया था। अब यूएसएसआर भी communism को यूज कर रहा है। देखिए, यूएसएसआर, ये भी तो यूएसएसआर का ही है, ये भी कम्युनिस्ट विचारधारा के ही हैं, लेकिन धीरे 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 लागू क्या हो रहा है? socialism. तो socialism ही प्रैक्टिकल वर्जन है communism का, बस ये मान के चलिए। तो <clears throat> आ, ये यूएसएसआर इस टाइप का है। चाइना भी काफी हद तक अपने आप को कहता वही है, लेकिन चाइना को भी मान सकते हैं, यूएसएसआर हो गया, चाइना हो गया, यूएसएसआर अब रशिया हो गया है, ठीक है। और आप उसको क्यूबा को कह सकते हो, क्यूबा भी इसी टाइप का है। वियतनाम काफी हद तक, अब तो बहुत बदल गया, लेकिन काफी हद तक ये भी था। तो कुछ देश हैं ऐसे जो socialism को फॉलो करते हैं। इंडिया कैसा है? इंडिया मिक्स्ड economy है, socialism और capitalism दोनों। 1991 से पहले टोटली socialism था, टोटली मतलब 90% से ज़्यादा socialism था। यहाँ पर पोस्ट ऑफिस सरकारी, रेलवे सरकारी, टेलीफोन की सुविधा सरकारी, ऑयल सरकारी, यहाँ तक कि जो कार होती थी वो भी सरकारी, स्कूटर होता था वो भी सरकारी, सब सरकारी ही होता था। तो क्या है? socialism ही है। जो सरकारी चीज़ें हैं वो सब socialism है। सरकार फैक्ट्री लगाएगी, सरकार ही दुकान खुलवाएगी, सरकार ही वेतन तय करेगी, सरकार ही अपॉइंट करेगी, सब कुछ सरकार करेगी। तो क्या है? socialism है। लेकिन आदमी भी कर सकता है, हम खुद भी फैक्ट्री खोल सकते हैं, खुद भी दुकान लगा सकते हैं, खुद भी चीज़ें कर सकते हैं, खुद भी अपने हिसाब से चीज़, वो capitalism है। तो हमारे देश में आज की डेट में दोनों ही चीज़ें हो रही हैं, ठीक है। तो हमारी मिक्स्ड economy, उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा।